मन पढ़ने वाला। ये है थिया।
ठीक है पहलवान, तुमने पैसे कहाँ छुपाए हैं?
कैसा पैसा?
थिया मन पढ़ने का ज्ञान रखती है। उसे फेडरल गवर्नमेंट ने नौकरी दी है अपराधियों से विशेष पूछताछ के लिए, जिनसे आमतौर पर पूछताछ करने वाले नहीं निपट सकते। थिया मन पढ़ सकती है, एक अनोखी क्षमता जिसने डॉक्टरों और साइंटिस्ट दोनों को अचंभित किया है।
पैसे उसकी दादी के घर में हैं। वहां जाओ और एक कैबिन में लकड़ी के बक्से को ढूंढो।
क्या तुम्हें ये कैसे?
मैं अपने आप से भी यही प्रश्न पूछती हूँ।
जैसा कि निर्देश दिया गया था, ऑफिसर्स को उस घर में पैसा मिल गया।
ये तो असंभव है।
एक पूरी रिसर्च और साइंटिस्ट की टीम के विश्लेषण के बाद अंत में निष्कर्ष ये निकला कि ये एक असाधारण जीन म्यूटेशन के कारण है, जिसने उसका डीएनए सीक्वेंस बदल दिया है और उसे मन पढ़ने की क्षमता दी है। पर यह अभी भी संदेहात्मक है और अभी भी इस पर बहस हो रही है।
तो तुम्हारा दिन कैसा रहा?
रॉय, ऐसा मत करो।
क्या करूं?
तुम मुझे प्रपोज करने वाले हो और मैं हमारी दोस्ती की कद्र करती हूँ। चलो इसे नष्ट ना करें।
ओह गॉड, ये ठीक नहीं है कि तुम मेरा मन पढ़ सकती हो।
मैं जानती हूँ, इसीलिए मैंने अपना जीवन समर्पित कर दिया है समाज को एक बेहतर जगह बनाने की दिशा में।
921 हेडक्वार्टर में तुरंत रिपोर्ट करो। कोड 77।
क्या? मैं आ रही हूँ। क्षमा करना रॉय, पर मुझे जाना होगा। क्या हो गया ऑफिसर बार्टन सर?
पिछले एक महीने से एक नया अपराधी उभरा है। एक ऐसा मुजरिम जिसके जैसा कोई नहीं। वो स्मार्ट है, बुद्धिमान है और बहुत ही धूर्त है। हम उसे पकड़ नहीं पाए हैं।
उसने क्या किया?
उसने क्या नहीं किया तुम्हें यह पूछना चाहिए। अगर शुरू से बताऊं तो उसने स्टेट जनरल बैंक का कैश वॉल्ट खाली कर दिया। उसने इसे इतने शातिर ढंग से किया कि बैंक भी इस डकैती से अनजान था। उन्हें तब तक नहीं पता चला जब तक वो दिन के अंत में वॉल्ट में पैसा जमा कराने नहीं गए। अगला, उसने बदनाम माइकल लॉरेंस की पेंटिंग चुरा ली एक इवेंट से जिसमें 100 लोग उपस्थित थे। उसने ये कैसे किया कोई नहीं जानता। और अभी और किस्से हैं। ये हम उसे चमेलियन का नाम दे रहे हैं। एक पार्टी में एक छोटे बच्चे ने उसे देखा बालकनी से खिसक कर बाहर निकलते हुए। हमने उसकी मदद इस्तेमाल की और ये ट्रेस किया है।
बहुत दिलचस्प है।
नहीं, दिलचस्प ये है कि उसने अपनी अगली डकैती के लिए एक क्लू छोड़ दिया है।
क्या?
हाँ, हमारे एजेंटों ने 1 घंटे पहले इसे डिकोड किया है। इस बीच जब हम बात कर रहे हैं, वो महारानी का ताज चुराने वाला है।
क्या हमें वहां होना चाहिए ना?
हमारे ऑफिसर हाई अलर्ट पर हैं। इस बार हम उसे पकड़ लेंगे और जब हम ऐसा कर लेंगे तो तुम्हें उससे सारी इंफॉर्मेशन निकालनी होगी।
Copy that.
चलो देखते हैं कि यह आदमी कितना स्मार्ट है।
अल्फा टू चार्ली, यहाँ सब क्लियर है, ओवर। ब्रावो टू चार्ली, यहाँ सब क्लियर है, ओवर। डेल्टा टू चार्ली, यहाँ सब क्लियर है, over।
Charlie to all team, activating laser barrier. अब देखते हैं कि वो कहां से आएगा।
क्या?
अल्फा ब्रावो, डेल्टा, क्या हो रहा है?
Security officer laser beamed room की तरफ दौड़ पड़े और देखा कि ताज गायब था।
वो 1710 emergency, calling for aerial backup.
पर देर हो चुकी थी क्योंकि वो चिमेलियन तब तक बहुत दूर निकल गया था।
असंभव।
ये आदमी बहुत शातिर है।
ऑफिसर बार्टन सर, हमने अंत में इसे डिजिटली परिभाषित कर लिया है।
ठीक है, क्या मिला हमें?
मुलजिम की पहचान फ्रैंक नाम के रूप में हुई है, जो 23 साल का पुरुष है, साउथ वेस्ट वैली। वो एक लॉन्ड्री में काम करता है।
उसे तुरंत गिरफ्तार कर लो और यहां ले आओ।
ये!
तुम सच में बहुत दयालु हो फ्रैंक।
धन्यवाद मिस बेटी, मैं कोशिश करता हूँ। ये बच्चे काफी दुख उठा चुके हैं। अब ये हम पर है कि हम इस बात का ध्यान रखें कि अब वो और दुख ना उठाएं। ये लीजिए, इसे रख लीजिए।
बहुत बड़ा डोनेशन है ये तो।
समय आ गया है कि उन्हें औपचारिक शिक्षा मिले। मैं अगले महीने वापस आऊंगा।
अपना हाथ ऊपर हवा में उठाओ जहां हम उन्हें देख सकें।
ये क्या हो रहा है?
तुम्हें खामोश रहने का अधिकार है। तुम जो भी कहोगे तुम्हारे विरुद्ध अदालत में इस्तेमाल किया जा सकता है।
फ्रैंक को गिरफ्तार कर लिया गया और उसे हेडक्वार्टर ले जाया गया।
ये है वो?
हाँ, देखो वो कितना शांत है। ऐसे लग रहा है जैसे उसे कोई डर ही ना हो।
क्या इसने कुछ कहा है?
नहीं, इसीलिए तुम्हें अंदर जाने की जरूरत है।
Roger that. Hello mister Frank Palmer.
हाँ, मैंने उन्हें पहले ही बता दिया था कि
कोई बात नहीं, इसमें ज्यादा समय नहीं लगेगा। महारानी का ताज कहाँ है?
मुझे नहीं पता है कि वो कहाँ है। ओके?
थिया भौचक्की रह गई। जीवन में पहली बार वो एक आदमी का मन पढ़ नहीं पा रही थी।
असंभव।
क्या?
कुछ भी नहीं। धन्यवाद आपके समय के लिए।
हैरान होकर थिया ऑफिसर बर्टन के पास गई और कहा कि वो कैसे उसका मन नहीं पढ़ पाई।
पर तुम हमेशा पढ़ सकी हो।
हाँ, मैं जानती हूँ। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तुम चिकन सैंडविच के बारे में सोच रहे हो, पर उस आदमी के साथ मैं नहीं कर पाई।
हमने उसका घर चेक किया है, हमें कुछ नहीं मिला। उसका बस एक बैंक अकाउंट है जिसमें बहुत कम पैसे हैं। हमारे पास उसके विरुद्ध कुछ भी नहीं है।
शायद उस बच्चे ने जिसको पार्टी में देखा था उसने उसका गलत वर्णन किया।
शायद। अब हम उसे और ज्यादा नहीं रख सकते। हमारे पास कोई सबूत नहीं है। पर तुम उस पर कड़ी नजर रखना।
मेरा भरोसा करो, इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं चाहती।
और इस तरह फ्रैंक को छोड़ दिया गया। छुपकर थिया उसका पीछा करने लगी।
हाँ, वो कहाँ गया?
थिया, क्या तुम उसकी निगरानी कर रही हो?
मैं कर रही थी, पर आधा घंटा पहले वो गायब हो गया।
कोई हैरत नहीं, ग्रैंड म्यूजियम से गुलाबी हीरा चुरा लिया गया है।
क्या?
फ्रैंक को दोबारा बुलाया गया। इस बार उन्होंने उससे थर्ड डिग्री की पूछताछ की। थिया ने दोबारा कोशिश की, असफल हो गई, इसलिए उन्हें उसे छोड़ना पड़ा। चमेलियन की खबर आग की तरह फैल गई और जल्दी ही अखबार इस पर रिपोर्ट करने लगे। न केवल इतना ही, स्टेट पुलिस का नाम भी खराब होने लगा। जनता उनका मजाक उड़ाने लगी कि उन्हें एक मुजरिम ने मात दे दी। थिया फ्रैंक का पीछा करने लगी। वो जहां जाता वहां जाती, पर फ्रैंक अचानक गायब हो जाता। कई बार वो एक पब्लिक वॉशरूम में दाखिल होता और एक घंटे तक बाहर नहीं आता। इस बीच एक चोरी की खबर आ जाती। थिया अपना सर खुजलाती रह गई। लेकिन थिया ने हार नहीं मानी और एक दिन जब वो फ्रैंक का पीछा कर रही थी, उसने उसे एक ओल्ड एज होम में जाते देखा। एक घंटे के बाद जब फ्रैंक वहां से चला गया, वो अंदर गई।
क्षमा करना, वो आदमी जो अभी अभी आया था, क्या उसके माता पिता यहाँ रहते हैं?
अरे वो क्यों? वो तो मिस्टर फ्रैंक पामर हैं। उस औरत ने थिया को बताया कि कैसे हर महीने फ्रैंक ओल्ड एज होम को पैसे दान देता है। थिया आश्चर्यचकित रह गई।
एक आदमी जो एक लॉन्ड्री में काम करता है वो इतनी बड़ी राशि कैसे दान दे सकता है? मैं जानती हूँ, वो कमेलियन है।
थिया ने फैसला किया कि वो इसे अपने तक सीमित रखेगी और पीछा करना जारी रखेगी। गुजरते दिनों में उसने पाया कि फ्रैंक गरीबों और जरूरतमंदों की मदद कर रहा था, गवर्नमेंट से भी ज्यादा। उसने सोचा कि अब मामले की तह तक पहुंचने का समय आ गया है।
हाय।
ऑफिसर, अब मैंने क्या किया?
नाटक बंद करो, मैं जानती हूँ कि तुम ही कमेलियन हो। ऐसा क्यों है कि मैं तुम्हारा मन नहीं पढ़ सकती?
मुझे नहीं पता है कि आप क्या बात कर रही हैं।
ओह सचमुच? फिर उस पूरे पैसे के बारे में समझाओ जो तुम दान में दे रहे हो।
मुझे क्षमा करना, मैं आपको वो नहीं बता सकता।
तुम्हारे आगे कोई विकल्प नहीं है फ्रैंक। हमारे पास तुम्हारे दान का सबूत है। मेरा भरोसा करो, तुम लंबे समय के लिए अंदर जाओगे फ्रैंक। सच बोलो और तुम्हारी सजा कम करने में मैं तुम्हारी मदद करूंगी।
सजा किस बात की? हाँ, मैंने कोई अपराध नहीं किया है। मैं कोई चमेलियन नहीं हूं, ठीक है?
तो फिर उन पैसों के बारे में समझाओ।
हाँ, ठीक है। जिस लॉन्ड्री में मैं काम करता हूं उसका मालिक एक साइंटिस्ट है। वो मुझे मेरे मन पर प्रयोग करने के लिए वेतन देता है।
अब फ्रैंक, पहले इसमें थोड़ा दर्द होगा, फिर तुम एक गहरी नींद में सो जाओगे। फिर मैं अपने टेस्ट करूंगा। जब ये हो जाएगा तो तुम जाग जाओगे। शुरू करें?
हाँ, ठीक है।
क्या?
मेरे माता पिता गुजर गए जब मैं छोटा था। मैंने एक कठिन जीवन जिया है, इसलिए मैंने ये जिम्मा अपने ऊपर ले लिया है कि मैं गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करूंगा। डॉक्टर कंगारू पैसे से मेरी मदद करते हैं और मैं उन्हें उनके एक्सपेरिमेंट्स करने देता हूं, पर मैंने कुछ नहीं चुराया है।
थिया सकते में आ गई, क्योंकि अब वो पहेली के सभी टुकड़े जोड़ने लगी थी।
धन्यवाद फ्रैंक, ईमानदारी के लिए। फिर मिलेंगे।
थिया हेडक्वार्टर गई और ऑफिसर बॉटन को सब कुछ बताया।
यहाँ कुछ बड़ी चीज चल रही है।
चलो लॉन्ड्री तक उसका पीछा करें।
और यही उन्होंने किया। फ्रैंक लॉन्ड्री में पहुंचा। एक गुप्त दरवाजे से डॉक्टर कंगारू उसका वहां इंतजार कर रहा था।
तुम लेट हो।
क्षमा करना, मुझे तो।
कोई बात नहीं, बैठ जाओ।
फ्रैंक बैठ गया। डॉक्टर उसके सिर पर हेलमेट डालने ही वाला था कि अचानक दरवाजा खुला।
पुलिस, फ्रीज! अपने हाथ ऊपर उठाओ और हिलना मत। क्या? इंसानों पर प्रयोग कर रहे हो, देख रहा हूं मैं। जानते हो ये गैर कानूनी है? ये पूरी तरह हानि रहित है। थिया,
थिया उस तक चल कर आई और उसका मन पढ़ने लगी। वो भौचक्की रह गई।
क्या बात है?
ये दुष्ट आदमी इस यंत्र से फ्रैंक को हिप्नोटाइज करता है। इसमें इलेक्ट्रोड्स हैं जो न्यूरोमस्कुलर सिग्नल्स पकड़ते हैं और उन्हें डुप्लीकेट करते हैं, और फ्रैंक से वो करवाता है जो वो चाहता है। वे उसकी इंद्रियों को आर्टिफिशियल तरीकों से बढ़ा भी देता है और इस तरह वो उसकी क्षमता को और गहन बनाता है। फिर फ्रैंक उन निर्देशों का पालन करता है जो उसमें प्लान कर दिए गए हैं। जब सब कुछ हो जाता है और डकैती पूरी हो जाती है, वो वापस आता है और फिर से बैठ जाता है। डॉक्टर उससे वो चीज ले लेता है और उसे उस अलग अलमारी में पीछे रख देता है।
फिर वो फ्रैंक को अपने सम्मोहन से मुक्त कर देता है, पर यह उससे पहले नहीं होता जब तक कि वो पूरी घटना को मिटा ना डाले जो तब हुई जब वो हिप्नोटाइज हुआ था।
क्या?
हाँ, तुम ऐसा महसूस करते हो कि तुम इस पूरे समय यहाँ थे, पर असलियत में उसने तुम्हें अपनी डकैती के लिए इस्तेमाल किया।
विश्वास नहीं होता।
और इसीलिए मैं तुम्हारा मन पढ़ नहीं सकी डकैती के बारे में, क्योंकि इसकी वहां कोई याददाश्त नहीं थी।
असंभव, तुमने कैसे किया? हम जेल में तुम्हें सब कुछ समझाएंगे। आओ।
और इस तरह दुष्ट डॉक्टर कंगारू गिरफ्तार हुआ और उसकी लैब तबाह कर दी गई। फ्रैंक को निर्दोष साबित किया गया और सरकार ने उसे पुलिस ऑफिसर के रूप में नौकरी का प्रस्ताव दिया, उसके असहाय लोगों के प्रति करुणा के एवज में।
बहुत से तरीके हैं समाज में मदद करने के लिए कानूनी तरीके से, और आपके लिए समय आ गया है ये कर दिखाने का।
शुक्रिया थिया।
और पहली बार थिया उसका मन पढ़ सकी।
<laughs> वो मुझे पसंद करता है।
क्या?
कुछ नहीं। तुम कॉफी पीने चलोगे मेरे साथ?
फ्रैंक और थिया बहुत अच्छे दोस्त बन गए और अंत में एक दूसरे से प्रेम करने लगे। उन्होंने मिलकर अपराध से लड़ाई की, चमेलियन और माइंड रीडर के रूप में। एक एक दिन करके उन्होंने समाज को बेहतर बनाना शुरू कर दिया।